इस वीडियो में हम बात करेंगे jio wifi calling के बारे में। आप सबको पता है कि एयरटेल और jio ने प्रॉमिस किया था कि वो वाईफाई कॉलिंग लाने वाले हैं, उसके बहुत सारे एडवांटेजेस भी बताया था और मतलब क्या क्या सिनेरियोज में वो यूज़ हो सकता है वगैरह वगैरह, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट भी है, ठीक है। तो एयरटेल वाले सिम मेरे पास है पर उसमें अभी तक वो एक्टिवेट नहीं हुआ, पता नहीं, हो सकता है कि रीजन वाइज एक्टिवेट कर रहे हो या फेस मोड पे हो। तो अभी रुड़की में एयरटेल में वाईफाई कॉलिंग अभी तक आया नहीं है, ठीक है। पर jio में वाईफाई कॉलिंग आ गया है और मैं आज सुबह से ही लगभग सात बजे से, सुबह सात बजे से ही मैं वाईफाई कॉलिंग पे बहुत सारे कॉल्स किया है। jio में बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा कि क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ा, ये सब अच्छा है, ठीक है। और इसके जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, बहुत लोगों को डाउट था इसके ऊपर कि भाई मतलब डाउट तो होता ही है जब नया फीचर आता है और मतलब प्रॉमिस करता है कि ये ये करेगा तो डाउट होगा ही। तो इस सारे faq का भी जवाब दूंगा इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमारे चैनल में ऐसी बहुत सारी वीडियोस आती रहती है। वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि what is wifi calling, wifi calling है क्या? आप सबको पता है कि आप नॉर्मली कॉल करते हो फोर जी वोल्टी का यूज करके कॉल करते हो, थ्री जी पे तो अभी कोई है नहीं मेरे हिसाब से, ठीक है। Four G of course B S N L वाले हैं, पर <laughs> फोर जी वोल्टी का यूज़ करते हैं, कॉलिंग करते हैं। पर ऐसा है कि जो इंडोर सिचुएशंस होता है घर के अंदर, तो वहाँ पे बहुत ऐसे ऐसे लोकेशंस होता है घर में या हाई राइज बिल्डिंग्स में जहाँ पे नेटवर्क सिग्नल सही से नहीं मिलता, एक डंडा मिलता है या दो, ठीक है, समझ गए ना, टू पॉइंट वगैरह, तो इतना सिग्नल मिलता है। तो इस सिग्नल में कॉलिंग का प्रॉब्लम भी होता है, कॉल ड्रॉप भी होता है और कनेक्ट होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। आप कभी नोटिस करना, जब सिग्नल आपका लो हो और किसी को कॉल करना है तो थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगाएगा कनेक्ट होने में और क्लैरिटी भी नहीं होगी और बीच बीच में कट भी हो सकता है। तो इन सबको एड्रेस करने के लिए वाईफाई कॉलिंग आ रखा है। अब ऐसा है कि हर घर में मोस्टली वाईफाई तो है, ठीक है। आप अपार्टमेंट्स ले लो, कुछ भी ले लो, वाईफाई या बिल्डिंग्स ले लो, ऑफिसेस ले लो, वाईफाई ज़रूर होता है। और ऑफिसेस में भी ऐसा होता है कि किसी किसी स्पॉट में सिग्नल नहीं आता। तो आपको क्या करना है, बस आपके इनके मतलब वेबसाइट का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके चेकआउट करना। उसमें उन्होंने अभी इनिशियली काफ़ी ज़्यादा फ़ोन्स का लिस्ट दे रखा है, Xiaomi के फ़ोन्स का, आईफोन्स के मॉडल्स का, और आसूस के है या नहीं, ओप्पो का नहीं मिला मेरे को, वीवो के मॉडल्स का, और मतलब काफ़ी बड़ा लिस्ट है। उसमें आप चेकआउट करने के आपका फ़ोन है कि नहीं इस लिस्ट पे, और अगर आपका फ़ोन लिस्ट पे है तो बस सेटिंग्स में जाना है और software अपडेट में जाके आपके फ़ोन में एक अपडेट कर लेना, लेटेस्ट अपडेट। उसके बाद मैं बताता हूँ, अभी करके दिखाता हूँ कि क्या करना है। तो मैं तो सिक्स एस प्लस यूज़ कर रहा हूँ, इसमें मेरे को क्या करना पड़ा, बस सेटिंग्स में जाना पड़ा और सेटिंग्स में जाके मेरे को बस मोबाइल डेटा में जाना पड़ा और यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग जो है इसे ऑन करना पड़ा, सिंपल एज that, ठीक है। आप वैसे ही ऐसे भी कर सकते हो, मैं बताता हूँ आपको जाना है यहाँ पे फ़ोन पे, फ़ोन पे जाके भी आप यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग, यहाँ पे है ना वाईफाई कॉलिंग, वो ऑन कर सकते हो। मैंने ऑन कर रखा है। तो जैसे ही मैं ऑन कर देता हूँ तो आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे जो वोल्टी का सिंबल आता था, मैं दिखा देता हूँ, वो हो गया jio wifi.
अब देख पा रहे हैं यहाँ पे वाईफाई आ गया, jio wifi, ठीक है। तो ये आ जाता है, उसके बाद आपका काम करने लग जाता है। तो जिससे पहले इसका एफ ए क्यू करने में एक बात और बता देता हूँ, आपको ना फोर जी वोल्टी को भी ऑन करके रखना है और jio wifi को, क्यों ऐसा होता है कि घर पे हो वाईफाई काम कर रहा है, वाईफाई डिस्कनेक्ट हुआ तो तुरंत मतलब सीमलेसली वोल्टी ऑन हो जाएगा। तो ये आपको डाउट हो रहा होगा कि यार मतलब बार बार सेटिंग्स चेंज करने की ज़रूरत होगी, बाहर अंदर आए तो वाईफाई करना पड़ेगा या बाहर गए तो वोल्टी करना पड़ेगा। कुछ भी नहीं है, दोनों एक साथ एक्टिवेट हो जाता है और सीमलेसली कनेक्ट होता है। जैसे आप वाईफाई कनेक्ट करते हो अपने फ़ोन पर, वाईफाई तो मोस्टली मतलब कनेक्ट घर आते कनेक्ट कर देते हैं, तो उस समय वो क्या करेगा, वोल्टी हट के jio wifi हो जाएगा। अभी बात करते हैं इसके call quality के बारे में। मेरे हिसाब से call quality was crystal clear. मैंने अपने भाई से बात किया और काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स वगैरह से बात किया, वो बताया कि क्रिस्टल क्लियर वॉइस है। और उस समय आप देख सकते हैं कि मेरे घर पे सिग्नल कितना आता है, एक डंडा है, लोड हो जा भाई एक सेकेंड, ठीक है। मेरे घर पे jio का सिग्नल ही नहीं आता, फिर भी क्रिस्टल क्लियर वॉइस था और कॉल कनेक्ट होने के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा। मतलब जैसे नॉर्मल कॉल कनेक्ट करने के लिए होता है उससे हाफ सेकेंड कम या वन सेकेंड कम कह सकते हैं, तो इंस्टेंटेनियस था और call quality was crystal clear. तो मेरे हिसाब से it's a very good technology. और ऊपर से बस ये अभी फ्री है, इन्होंने बताया कि फ्री ही है, बस मैं उम्मीद करता हूँ कि ये फ्री ही रहे। अचानक मतलब jio ये ना कहते कि इसके लिए भी पैसा देना पड़ेगा या कुछ नेट चार्जेस करना पड़ेगा, ऐसा ना हो। तो ये बहुत ही बढ़िया मतलब टूल बन सकता है। बहुत लोगों को डाउट था कि मतलब कौन कौन एलिजिबल है jio wifi calling के लिए, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, jio का लिंक है, उसमें सर्च करना, थोड़ा सा वेब पेज पे नीचे जाना तो उसमें बताएगा कि कौन कौन से मॉडल सपोर्टेड है। तो आपके फ़ोन का ब्रांड को सेलेक्ट करना, उसके बाद बता देगा कि आपका फ़ोन है कि नहीं। और अगर आपका फ़ोन उस लिस्ट में है तो सेटिंग्स में जाना है, software अपडेट में जाना है और अपडेट कर देना है, सिंपल एज that. फिर बाकी लोगों को एक और कंफ्यूजन ये भी था कि वाईफाई कॉलिंग करना कैसा है। सब मतलब हमने सब सेटिंग चेंज कर लिया तो अभी वाईफाई कॉलिंग करेंगे कैसा, कुछ भी नहीं करना, जैसे आप नॉर्मल कॉल करते हो वैसे ही करना है, कोई डिफरेंस नहीं है। मतलब नॉर्मल डायलर पे जाते होंगे, नंबर टाइप करते होंगे या सेलेक्ट करते होंगे और कॉल मतलब दबाया, बस, और कुछ नहीं, वो वाईफाई कॉलिंग ही होता है। अगर आप घर पे हो और आपने वाईफाई कॉलिंग ऑन कराएगा और रूम में वाईफाई चल रहा है तो वाईफाई कॉलिंग से कॉल करेगा। और जैसे बाहर जाओगे और अगर आपने दोनों वोल्टी को भी ऑन कर रखा है, जो मैं सजेस्ट करूंगा हाईली कि करके रखो, इससे कुछ भी ड्रेन बैटरी ऐसा ड्रेन कुछ भी नहीं होने वाला है। और जैसे ही बाहर जाओगे तो आपका वोल्टी एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये जो सीमलेस ट्रांजिशन है मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। फाइनली बात कर लेते हैं कि इसके चार्जेस क्या है। भाई कोई चार्जेस नहीं है एज ऑफ now, तो कोई चार्जेस नहीं है अब, क्योंकि मैं एज ऑफ now इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि jio ऐसा कंपनी है जिसने ये भी बताया था कि लाइफ टाइम कॉलिंग फ्री है, पर चार्जेस लग गया, तो इसलिए मैं ऐसा बता रहा हूँ। पर कॉलिंग वाईफाई कॉलिंग जो है अभी के लिए फ्री है, आप कितने भी देर कुछ भी कर सकते हो, किसी से भी कॉल कर सकते हो इंडिया के अंदर। बाहर का मेरे को ये रेट वगैरह मतलब वेबसाइट में भी ज़्यादा क्लियरली लिखा नहीं है और अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ है, तो इंडिया के अंदर आप वाईफाई कॉलिंग बेफिक्र कर सकते हो, ठीक है। और एक और डाउट जो बाकी लोगों को है वो ये कि रोमिंग के टाइम आप वाईफाई कॉलिंग कर सकते हो कि नहीं। भाई कर सकते हो, जब अगर आपके जो सिग्नल है वो एक डंडा भी दिखा रहा है तब भी कर सकते हो, रोमिंग भी दिखा रहा है तब भी कर सकते हो। बस आपका जो पैक है वो एक्टिवेट होना चाहिए, मतलब सिम चलना चाहिए, jio फोर जी सिम जो है चलना चाहिए। ऐसा नहीं कि मतलब आपने बैलेंस रिचार्ज कराया नहीं, रिचार्ज हुआ होना चाहिए, चाहे मतलब समझ गए ना, वो होना चाहिए। और वाईफाई होना चाहिए। मैं कहूँगा कि एक स्ट्रॉन्ग वाईफाई है तो बेटर रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना और अगले वीडियो में मिलते हैं। बताना यार कमेंट सेक्शन में कि कैसा लगा और आप इंटरेस्टेड हो कि नहीं jio wifi calling के लिए। Thank you so much for watching, bye.